हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो रिसेंटली ponds ने नया नवेला प्रोडक्ट उतारा है मार्केट में, जिसका नाम है natural glow face powder and ये आपको दो शेड्स में मिलेगा। तो जो दो शेड है वो फर्स्ट है आपका natural BB glow and जो सेकंड वन है वो है Pink glow. तो BB Glow से ही पता चल रहा है आपको कि ये आपको मिलेगा एक फाउंडेशन कलर में एंड जो Pink glow है वो मिलेगा आपको थोड़ा पिंकिश टोन में। क्वांटिटी आपको दे रहे हैं थर्टी ग्राम, ठीक है। और इनका जो एमआरपी है, हमेशा ponds एक अफोर्डेबल ब्रांड रहा है तो उसी के हिसाब से प्राइस भी इनका अच्छा है, one twenty five rupees only. And जो सेल्फ लाइफ आपको मिल जाएगा ये पाउडर के ऊपर, ये आपको मिलेगा पूरे दो साल। तो दो साल में आपको ये पाउडर एकदम लगा के ख़त्म करना है। तो पैकेजिंग अगर देखें तो पैकेजिंग अच्छी है, मतलब आप इसे ट्रैवल में कैरी कर सकते हो। और डबल पैकेजिंग आएगा तो आउटर में आपको ऐसा कार्डबोर्ड का जैसा पैकेजिंग मिलेगा जिसमें आपको सारा डिटेल्स दिया हुआ है, इंग्रेडिएंट, इस प्रोडक्ट का मोटिव एंड ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है, ये सब कुछ लिखा हुआ है, शेड्स वगैरह सब कुछ। एंड अंदर का पैकेजिंग आप देख ही रहे हैं, प्लास्टिक का ऐसा गोल राउंड ऐसा डब्बा जैसा है, बड़ा इजीली निकल भी जा रहा है इसमें से। आप थोड़ा सा ऐसा ऐसा ठोकोगे ना लीड के ऊपर तो वो पाउडर नीचे से ऐसा प्रेशर से ऊपर में आ जाता है, तो कोई बड़ा बात नहीं है। एंड साथ में आपको एक पफ भी दे देगा जिससे आप अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। आप इस पाउडर को नेक पे भी यूज़ कर सकते हैं कि, लेकिन नेक के लिए आपको एक अलग से ब्रश या ब्लेंडर या अलग से एक पाउडर पफ लेना ज़रूरी है, क्योंकि नेक में हमारा थोड़ा क्या पसीना वगैरह रहता है, फिर उसे हम फेस पे लगाएंगे तो ये थोड़ा मतलब गंदगी वाला काम हो गया है ना, तो आपका फेस में भी एलर्जी हो सकता है, ईचिंग हो सकता है, ठीक है। तो इन सब बातों का ध्यान रखना है। एंड ये Face Powder को आप मल्टी यूज़ कर सकते हैं, मतलब अगर आप प्रोफेशनल है, प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट है तो इस जैसे मेकअप को शेड करने के लिए लूज़ पाउडर यूज़ करते हैं, साथ ही एक बेकिंग मेकअप प्रोसेस होता है तो उसमें ये यूज़ कर सकते हैं, और आप इसे डेली यूज़ तो कर ही सकते हो। तो बेसिकली जो ऑयली स्किन होते हैं उनको मतलब रेगुलर वो एक अच्छा Face Powder अपने फेस पे लगाते ही हैं ताकि उनका फेस जो है ऑयली ऑयली ज़्यादा ना दिखे। ये जो पाउडर है ये आपको ऑयल फ्री लुक देगा, इवन टोन लुक देगा। वैसे ये पाउडर बहुत ही अच्छा लगा मुझे, एकदम सिल्की स्मूथ टेक्सचर है इसका। एंड आप देख रहे हो मेरा फेस जो है ना ऑयली ऑयली हो गया था, तो मैंने सोचा कि जब फेस ऑयली है तो क्यों ना ponds का जो natural glow face powder आया हुआ है उसको ही ट्राई करते हैं एंड आपके साथ शेयर भी कर देंगे। तो मैंने एक साइड अप्लाई किया है BB glow natural BB glow shade and एक साइड अप्लाई किया है Pink glow शेड। तो ये जो BB Glow वाला जो शेड है ना, इसमें आपको हल्का सा चंदन टाइप का फ्रेगनेंस आता है, अच्छा लगता है फ्रेगनेंस। एंड जो Pink glow है इसमें भी फ्रेगनेंस है, इसमें आपको मिल जाता है फ्रेगनेंस रोज़ वाटर का।
तो मैं फेस के एक साइड अप्लाई कर रही हूँ नेचुरल BB Glow एंड दूसरा साइड अप्लाई कर रही हूँ Pink glow, ताकि मैं देख सकूँ कि दोनों में से क्या डिफरेंस है जो ये दो शेड है। वैसे मेरे हिसाब से ऑल स्किन टाइप्स के लिए ये सूटेबल है, बस आपको अच्छे से ब्लेंड करना है। ऐसा ना करना कि मतलब फेस पे पाउडर पोत लिए और उसे गोरा दिखने के चक्कर में हम उसे अच्छा से मिलाएं नहीं, ब्लेंड नहीं किए, तो ये गलत बात है। अगर आप कोई भी पाउडर लगा के अच्छे से ब्लेंड करोगे फेस में तो वो ज़्यादा पता नहीं चलता है, ठीक है। और आपके फेस पे एक ग्लो भी आ जाएगा, स्मूथ स्किन भी लगेगा और आपका ऑयल भी कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है। तो सारा खेल है ब्लेंड का है। अगर आप कोई भी शेड लो, दोनों में से कोई भी लो, लेकिन आपको अच्छे से अपने फेस पे मिला लेना है, तो आपको ज़्यादा पता नहीं चलेगा। ऐसे तो इन्होंने लिखा है कि डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है, बट यहाँ इंग्रेडिएंट में इन्होंने साफ साफ मेंशन किया है कि इसमें पैराबीन भी है, ठीक है, इसीलिए इसका दाम इतना कम है। हम्म, अब समझ में आया। तो गाइस अगर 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 आपको पैराबीन्स नहीं पसंद है या आपको प्रॉब्लम है पैराबीन से, अगर आपका सेंसिटिव स्किन है तो आप इस पाउडर को स्किप कर सकते हैं। और अगर आपको नहीं फ़र्क पड़ता, अगर आपको ponds पे विश्वास है, आंख बंद करके आप ponds के प्रोडक्ट यूज़ करते आ रहे हो, तो आप डेफिनेटली इसे बाई कर सकते हैं, क्योंकि ये इन्होंने मेंशन किया है कि ये डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है, लेकिन साथ ही इंग्रेडिएंट में साफ साफ मेंशन है कि इसमें पैराबीन्स है। लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, अगर आपको बाई करना हो तो आप चेक कर सकते हैं बाकी के डिटेल्स। अदरवाइज़ चलो bye bye, take care and subscribe कर लेना चैनल को अगर आपको अच्छा लगा होगा वीडियो तो, एंड लाइक कर देना, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। Bye, take care, see you in the next video.